Hello friends, Sugam Gyan channel में आपका स्वागत है और एक बार फिर एक नए वीडियो के साथ मैं जितेंद्र हाजिर हूं। और आज का वीडियो भारतीय रेल से संबंधित प्रश्नों पर आधारित है। भारतीय रेलवे से संबंधित महत्वपूर्ण 25 प्रश्न इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे। और जितने भी रेलवे के एग्ज़ाम होते हैं उनमें तो स्पेशली ये क्वेश्चन या प्रश्न पूछे जाते हैं, साथ ही अन्य एग्ज़ाम्स में भी ये प्रश्न पूछे जाते हैं। अगर आपने अभी तक सुगम ज्ञान चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। तो आइए डिस्कस करना शुरू करते हैं। आज का पहला प्रश्न है हमारा, Indian Railway बोर्ड की स्थापना किस वर्ष हुई? यानी भारतीय रेलवे बोर्ड की स्थापना किस वर्ष हुई? इस प्रश्न का सही उत्तर है 1905 ईस्वी। 1905 में Indian Railway बोर्ड की स्थापना हुई। अगर वर्तमान की बात करें तो वर्तमान में बीके यादव अध्यक्ष हैं और बोर्ड के 11 सदस्य और हैं। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, भारतीय रेलवे को कितने जोन और डिवीजन में बांटा गया है? तो बड़ा उद्यम होने की वजह से इसको कई डिवीजन और जोन में डिवाइड किया गया है और ये संख्या है सी 17 जोन और 67 डिवीजन। 17 जोन और 67 डिवीजन में भारतीय रेलवे को बांटा गया है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, भारतीय रेलवे का विश्व में कौन सा स्थान है? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। भारतीय रेलवे का विश्व में कौन सा स्थान है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है चौथा। भारतीय रेलवे दुनिया की चौथे नंबर की रेलवे है और विश्व की जो टॉप रेलवेज हैं उनमें पहला स्थान यूएसए को प्राप्त है, दूसरा चीन, तीसरा रूस और चौथा भारत और पांचवा स्थान कनाडा रेलवे के लिए प्राप्त है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, भारत में कुल कितने रेलवे भर्ती बोर्ड हैं? तो रेलवे भर्ती बोर्ड की जो आवश्यकता है वो अखिल भारतीय स्तर पर भर्तियों में सरलता व सुगमता लाने के उद्देश्य से पड़ी और समय समय पर बोर्ड का विस्तार भी किया जाता रहा है। वर्तमान में भारत में कुल 19 बोर्ड हैं। कितने बोर्ड हैं? 19 बोर्ड हैं। भारत में कुल 19 रेलवे भर्ती बोर्ड हैं। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, विश्व में पहली रेल किस वर्ष चली?
विश्व में पहली रेल किस वर्ष चली? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है सी 1825 ईस्वी इंग्लैंड में। इंग्लैंड में 1825 ईस्वी में सबसे पहली रेल चली थी। और अगर इसके बारे में और थोड़ा सा डिस्कस करते हैं, सन 1814 में जॉर्ज स्टीफेंसन ने भाप से चलने वाला रेल इंजन बनाया था और ये उस समय इतना शक्तिशाली था कि खुद के भार से कहीं अधिक भार वहन कर सकता था। इसी की सहायता से 27 सितंबर 1825 ईस्वी को 38 डिब्बों वाली रेल चलाई गई थी और इस रेल ने इंग्लैंड में डार्लिंगटन से स्टॉकटोन तक का 37 मील का सफर 14 मील प्रति घंटे की रफ्तार से तय किया था। और यहीं से रेलवे के क्षेत्र में क्रांति आई और बहुत से देशों ने इस पर काम करना प्रारंभ कर दिया। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, भारत में पहली रेल कब चली? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है 1854। 1854 में भारत में पहली ट्रेन चली थी और ये 16 अप्रैल 1854 को मुंबई से ठाणे के बीच चलाई गई थी। और ध्यान देने वाली यह बात है कि यह एक मालगाड़ी थी। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, भारतीय रेल बजट का विलय आम बजट में किस वर्ष हुआ? भारतीय रेल बजट का विलय आम बजट में किस वर्ष हुआ? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है सी 2017 में। भारतीय रेल बजट को आम बजट से सन 1924 में पृथक किया गया था। ध्यान रहे, सन 1924 में पृथक किया गया था यानी अलग किया गया था और इसके 93 वर्ष बाद सन 2017 में पुनः आम बजट में इसका विलय कर दिया गया। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, भारत में कोयले से चलने वाला पहला रेल इंजन कौन सा था या उसका क्या नाम था? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है फेयरी क्वीन। फेयरी क्वीन नाम था कोयले से चलने वाले पहले रेल इंजन का। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, भारत में पहले विद्युत इंजन का निर्माण किस वर्ष किया गया? इस प्रश्न का सही उत्तर है सन 1971 में। 1971 ईस्वी में भारत में पहले विद्युत रेल इंजन का निर्माण किया गया।
अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, भारत में रेल दिवस कब मनाया जाता है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है 16 अप्रैल। 16 अप्रैल को भारत में रेल दिवस मनाया जाता है और यह 16 अप्रैल 1854 को पहली बार भारत में रेल चलाई गई थी और उसी के उपलक्ष्य में ये प्रत्येक वर्ष 16 अप्रैल को मनाया जाता है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, भारत में रेल का शुभारंभ किस गवर्नर जनरल ने किया? इस प्रश्न का सही उत्तर है A, Lord Dalhousie. Lord Dalhousie सन 1848 से 1856 तक भारत का गवर्नर जनरल रहा था और उसी के काल में भारत में रेल का संचालन यानी 16 अप्रैल 1854 को शुरू हुआ। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, भारत में पहली रेल किन दो शहरों के बीच चली? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है मुंबई से ठाणे। भारत में पहली रेल 16 अप्रैल 1854 को महाराष्ट्र राज्य में मुंबई के बोरीवली से ठाणे के बीच चली थी। अगला प्रश्न देखते हैं, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, स्वतंत्र भारत के पहले रेल मंत्री कौन थे? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है जॉन मथाई। जॉन मथाई स्वतंत्र भारत के पहले रेल मंत्री थे और इनका कार्यकाल 15 अगस्त 1947 से 22 सितंबर 1948 तक रहा। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, शताब्दी एक्सप्रेस का शुभारंभ निम्न में से किस भारतीय की जन्म शताब्दी के उपलक्ष्य में किया गया? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है जवाहरलाल नेहरू। भारत के प्रथम प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू की जन्म शताब्दी वर्ष यानी 1988 के उपलक्ष्य में शताब्दी एक्सप्रेस ट्रेन की शुरुआत की गई और यह रेल तत्कालीन रेल मंत्री थे माधवराव सिंधिया की सोच का नतीजा थी। और ये तीव्र गति की सवारी गाड़ियों की एक श्रृंखला है जो देश के महत्वपूर्ण शहरों को जोड़ने का काम करती है। पहली शताब्दी एक्सप्रेस को नई दिल्ली से झांसी के बीच शुरू किया गया था, जिसे बाद में बढ़ाकर भोपाल तक कर दिया गया था। अगला प्रश्न देखते हैं, भारतीय रेल का राष्ट्रीयकरण किस वर्ष हुआ? ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। भारतीय रेल का राष्ट्रीयकरण किस वर्ष हुआ? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है 1950। सन 1950 में भारतीय रेल का राष्ट्रीयकरण किया गया। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, भारत की पहली महिला रेल ड्राइवर कौन बनी? भारत की पहली महिला रेल ड्राइवर कौन बनी? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है सी, सुरेखा यादव। सुरेखा यादव के बारे में और जान लेते हैं। इनके पिता का नाम रामचंद्र भोसले और माता का नाम सोनाबाई था। इनका जन्म 2 सितंबर 1965 को महाराष्ट्र में सतारा में हुआ था। 1988 में भारत की पहली महिला रेल चालक बनकर इन्होंने उपलब्धि अपने नाम की और साथ ही ये एशिया की भी पहली महिला रेल ड्राइवर हैं। और इन्होंने सन 1990 में शंकर यादव से विवाह कर लिया। इस कारण ये भोंसले से यादव लिखने लगी, यानी सुरेखा यादव। तो एक बात यहाँ पर स्पेशल बन जाती है कि अगर ऑप्शन में सुरेखा यादव की जगह सुरेखा भोसले दिया हुआ है तो वो भी सही आंसर है। अर्थात इस प्रश्न के दो उत्तर हो सकते हैं, सुरेखा यादव या सुरेखा भोसले। तो जो ऑप्शन मिले वो सही होगा। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, वाष्प चालित रेल इंजन का आविष्कार किसने किया? तो बाष्प चालित रेल इंजन का आविष्कार 1814 ईस्वी में जॉर्ज स्टीफेंसन ने किया। यानी इस प्रश्न का सही उत्तर है जॉर्ज स्टीफेंसन, ये एक सिविल इंजीनियर थे। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, भारत में किस वर्ष से रेल बजट को आम बजट से अलग कर दिया गया? तो ये प्रश्न भी स्पेशल बनता है और इस प्रश्न का सही उत्तर है सन 1924। 1924 में रेल बजट को आम बजट से अलग किया गया था और अभी हाल ही में सन 2017 में रेल बजट को फिर वापस आम बजट में विलय कर दिया गया है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, भारत का पहला रेलवे स्टेशन कौन सा है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है छत्रपति टर्मिनस या छत्रपति शिवाजी मुंबई। यानी छत्रपति टर्मिनस के नाम से विख्यात यह रेलवे स्टेशन पहले विक्टोरिया टर्मिनस के नाम से जाना जाता था और यह भारत के मध्य रेलवे का मुख्यालय भी है। इसका निर्माण कार्य 1889 में शुरू हुआ और यह 1897 में बनकर तैयार हुआ। इसके जो वास्तुकार हैं वो एक्सेल हरमन और फ्रेडरिक विलियम्स स्टीवेंस हैं। इसे यूनेस्को ने विश्व विरासत की सूची में भी शामिल किया है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, भारत के निम्नलिखित में से किस राज्य में सबसे आखिर में रेल संचालन प्रारंभ हुआ? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है सी, मेघालय।
सुदूर पूर्वोत्तर राज्य मेघालय में सबसे बाद में रेल का संचालन शुरू हुआ है और यह जो संचालन है वो 2014 में असम के दूधनोई और मेघालय के गारो हिल्स स्थित मेहंदी पाथर के बीच पहली रेल के संचालन के साथ शुरू हुआ। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, भारत का सबसे लंबा रेल पुल कौन सा है? इस प्रश्न का सही उत्तर है बेम्बानद सेतु। बेम्बानद सेतु केरल के कोच्चि में बेम्बानद झील पर बना है और इसकी कुल लंबाई 4620 मीटर है। यहाँ पर एक चीज ध्यान रखेंगे, इससे पहले नेहरू सेतु सबसे लंबा रेल पुल था, तो अब वर्तमान में जो है वो बेम्बानद सेतु भारत का सबसे लंबा रेल पुल है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, ISO certificate पाने वाला भारत का पहला रेलवे स्टेशन कौन सा है? तो ISO certificate पाने वाला भारत का पहला जो रेलवे स्टेशन है वो है A Habibganj Bhopal. Habibganj Bhopal railway station ISO certificate प्राप्त करने वाला पहला भारत का रेलवे स्टेशन है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, भारत की सर्वाधिक दूरी तय करने वाली रेल कौन सी है? भारत की सर्वाधिक दूरी तय करने वाली रेल कौन सी है? तो इस प्रश्न का उत्तर है A Vivek express. Vivek express train Bharat की सर्वाधिक दूरी तय करने वाली ट्रेन है और ये असम के डिब्रूगढ़ से कन्याकुमारी तमिलनाडु तक 4286 किलोमीटर का सफर तय करती है और यह ट्रेन कुल 57 स्टेशनों पर रुकती है और इसे पूरा सफर तय करने में लगभग 80 घंटों से अधिक का समय लगता है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, रेलवे स्टाफ कॉलेज कहां पर अब स्थित है? रेलवे स्टाफ कॉलेज कहां पर अब स्थित है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है सी बड़ोदरा। बड़ोदरा में रेलवे स्टाफ कॉलेज स्थित है और पहले इसकी स्थापना जो है वो सन 1930 में देहरादून में की गई थी, लेकिन बाद में सन 1952 में इसे बड़ोदरा में स्थानांतरित कर दिया गया था। और आज के वीडियो का ये अंतिम प्रश्न है, भारतीय रेलवे के किस जोन की लंबाई सर्वाधिक है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है उत्तर रेलवे। उत्तर रेलवे की स्थापना 14 अप्रैल 1952 को की गई थी और इसका मुख्यालय नई दिल्ली में स्थित है। यह भारत का सबसे दीर्घ रेलवे है। तो ये हमारे भारतीय रेलवे से संबंधित 25 महत्वपूर्ण प्रश्न रहे और ये प्रश्न बार बार प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछे जाते रहे हैं और रेलवे की परीक्षाओं में तो अधिकतर पूछे जाते हैं। तो जब भी आप एग्जाम देने जाएं तो एक बार इनको रिवाइज कर लें। इनका हमने पीडीएफ भी तैयार किया है, वो पीडीएफ आपको हमारे Telegram channel से प्राप्त हो जाएगा और Telegram channel का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, तो वहाँ से आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। साथ ही आप वीडियो देख सकते हैं। आपको वीडियो पसंद आया होगा तो प्लीज़ वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए। साथ ही अगर आपने अभी तक सुगम ज्ञान चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। बहुत बहुत धन्यवाद।